तो चलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, हमने अलजेब्रिक एक्सप्रेशन पढ़ा था ना, तो वहाँ पर एक चीज देखा था। क्या देखा था कि वहाँ पर एक वर्ड बार बार यूज हो रहा था जिसका नाम था स्क्वायर। और स्क्वायर क्या होता है कि when a number multiply by itself is known as a square, यानी जब कोई नंबर की अपने ही नंबर से मल्टीप्लाई हो और उसके ऊपर में अगर टू लिखा हो तो उसको हम लोग क्या कहते थे, पावर, और उस टू का नाम क्या दिया था हमने, स्क्वायर। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इस यानी कि इस चैप्टर में, चैप्टर नंबर थर्टीन में हम लोग देखेंगे कि क्या पावर टू तक ही होता है या टू से आगे भी होता है। अगर पावर टू से आगे हो तो फिर उनका नाम क्या होता है। तो इसीलिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये वाला चैप्टर यहां पर आया है, इसका नाम है एक्सपोनेंट एंड पावर, यानी कि हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन। इसमें हम जानेंगे कि पावर सिर्फ टू तक ही नहीं होते बल्कि उससे आगे भी होते हैं, और फिर उन पावर्स का जो होता है सॉल्यूशन या कहते हैं सिंप्लीफाई किस तरीके से करना होगा। यहां पर यह जानेंगे कि पावर के कुछ लॉज होते हैं, कुछ नियम होते हैं, कुछ रूल होते हैं, उन रूल का यूज कैसे हम लोग जो है क्वेश्चंस को सॉल्व करने में करेंगे। तो इन सभी चीजों पर बात करेंगे। फिलहाल जो है हम लोग यहां यह जानेंगे कि व्हाट इज एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट क्या होता है सबसे पहले तो ये जानेंगे, क्योंकि हमारे चैप्टर का नाम ही है एक्सपोनेंट एंड पावर, एंड उसके बाद जानेंगे पावर क्या होती है, है ना। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, देख रहे हैं लिखा हुआ है कि exponent refer to the repeated multiplication of the same number with the respect to the number of times. यानी इसके कहने का मतलब क्या है कि एक्सपोनेंट जो है एक ऐसा नंबर होता है या कह सकते हैं ऐसा मल्टीप्लीकेशन होता है जो अपने ही नंबर से कंटिन्यूटली क्या होता रहता है, मल्टीप्लाई होते रहता है। यानी मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर मैं यहां देखूं टू और उसके ऊपर में क्या दिख रहा है, थ्री दिख रहा है, तो टू के ऊपर में ये थ्री इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि टू कम से कम कितने टाइम मल्टीप्लाई हुआ है, थ्री टाइम मल्टीप्लाई हुआ है, है ना मेरे प्यारे विद्यार्थियों। अगर मैं यहां पर इस तरीके से कर दूं, देखिएगा जरा ध्यान से, तो आप कह सकते हैं कि सर यहां पर टू को आपने जो है फाइव बार मल्टीप्लाई किया, इट मींस मैं टू लिखूंगा और ऊपर में जो ये फाइव है ये इस बात को रिप्रेजेंट करता है कि ये टू का मल्टीप्लीकेशन कितने टाइम हुआ है, फाइव टाइम हुआ है। तो एक्सपोनेंट क्या हुआ कि multiplication of the same number with the respect to the number of time, यानी कि एक ही नंबर का बार बार उसी नंबर से मल्टीप्लाई होना ही क्या कहलाता है, एक्सपोनेंट कहलाता है। ये बात समझ में आ गया ना? क्या समझ में आया? एक्सपोनेंट क्या होता है कि एक ही नंबर से बार बार मल्टीप्लाई होना उसी सेम नंबर का क्या कहलाएगा, एक्सपोनेंट कहलाएगा। तो हम कह सकते हैं यस, टू के ऊपर में ये जो नंबर थ्री दिख रहा है इस पूरे को हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सपोनेंट कहते हैं। इसका मतलब मेरे प्यारे विद्यार्थियों कि टू के साथ ऊपर में जो फाइव है ये पूरा का पूरा एक्सपोनेंट कहलाएगा।
क्या कहलाएगा? एक्सपोनेंट कहलाएगा, क्योंकि ये इस बात को रिप्रेजेंट कर रहा है कि टू जो है फाइव टाइम मल्टीप्लाई हुआ। तो बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? क्या पता चला एक्सपोनेंट क्या होता है? तो एक्सपोनेंट वो नंबर होता है जो सेम नंबर से बहुत बार मल्टीप्लाई किया जाए। अब जरा एक एग्जांपल देखिएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर मैं लिख देता हूं two into two into three into three into three, है ना, क्या लिख दिया मैंने? Two into two into three into three. तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये एक एक्सपोनेंट होगा? क्या मैं ये कह सकता हूं ये एक एक्सपोनेंट होगा? तो मैं इसे नहीं एक्सपोनेंट कह सकता। क्यों नहीं कह सकता? क्योंकि जब तक मैं टू के ऊपर में टू ना लिख दूं और थ्री के ऊपर में थ्री ना लिख दूं, तो मैं कह सकता हूं ये टू के ऊपर में जो ये टू है ये क्या कर रहा है? एक्सपोनेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, और थ्री के ऊपर में थ्री भी क्या कर रहा है? एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर मेरे प्यारे विद्यार्थियों मैं सिर्फ टू इंटू थ्री लिखूंगा तो ये नॉर्मल मल्टीप्लीकेशन होगा, जहां पे मल्टीप्लाई करके आंसर कितना आ जाएगा? सिक्स आ जाएगा। तो इस बात को आप लोगों को समझना है, इसका डिफरेंस समझना है कि टू इंटू थ्री मतलब multiplication of a different number and two के ऊपर में टू इंटू थ्री के ऊपर में थ्री मतलब multiplication with the same number of number of times, यानी एक ही नंबर से कई बार मल्टीप्लाई होना ही तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों क्या कहलाता है? एक्सपोनेंट कहलाता है। अब इस एक्सपोनेंट में जानेंगे यहां पर कि इस टू का क्या नाम होता है और ऊपर में जो फाइव लिखा है कि इसको क्या बोलते हैं। ये तो जान लिया कि पूरा एक्सपोनेंट होता है ना। जैसे कि हमने अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में देखा था कि अलजेब्रिक एक्सप्रेशन जो होता है मोनोमियल, बाइनोमियल और ट्राइनोमियल्स होते हैं, है ना। उसमें जानते थे कि वेरिएबल होता है, कांस्टेंट होता है, अर्थमेटिक ऑपरेशंस होते हैं। तो वो क्या हो गया कि जब ये तीन यूज हो रहे हैं एक साथ ना, तो हम कह सकते थे कि yes it is a algebraic expression. उसी तरीके से जब इस तरीके से कोई नंबर लिखा हो या इस तरीके से रिप्रेजेंट हो तो इस मींस कह सकते हैं कि yes it is a exponent, यानी ये एक्सपोनेंट है। बट इस एक्सपोनेंट के अंदर इस टू और इस फाइव को क्या बोलते हैं वो अभी हम लोग सीखेंगे, है ना। तो इतनी बात समझ में आ गई ना कि when a number multiply by itself with the same number number of times is known as क्या, एक्सपोनेंट। यानी जब भी कोई नंबर अपने सेम नंबर से बहुत बार मल्टीप्लाई होता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, एक्सपोनेंट कहते हैं। तो ये मेरे प्यारे विद्यार्थियों एक्सपोनेंट की डेफिनेशन हो गई और यहां पर हमने एक्सपोनेंट का क्या देख लिया, एग्जाम्पल देख लिया, है ना। चलिए अब देखते हैं इसके अंदर क्या क्या होता है। तो आप देख सकते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों लिखा हुआ है exponent means raising a number to a power, यानी एक्सपोनेंट का मतलब ही होता है कि कोई भी नंबर जिसके ऊपर में क्या हो, पावर हो, हम लोग उसे एक्सपोनेंट कहते हैं। अगर मैंने टू लिख दिया तो नॉर्मली ये नंबर होगा, लेकिन मैंने टू के ऊपर थ्री लिख दिया, इसका मतलब ये एक्सपोनेंट हुआ। तो ये टू एक नंबर से एक्सपोनेंट में चेंज कैसे हुआ? ये टू नंबर था, लेकिन ये एक्सपोनेंट में चेंज कैसे हुआ? तो इसके चेंज होने के पीछे उसके ऊपर में जो लगा हुआ जो नंबर था ना, यानी पावर था, वही पावर क्या कर देता है, एक टू को एक्सपोनेंट में क्या कर देता है, चेंज कर देता है। अगर इस पावर को हटा दूं तो ये भी टू रहेगा, ये भी टू रहेगा, और पावर को लगा दिया तो ये क्या बन गया, एक्सपोनेंट के बन गया। तो एक्सपोनेंट क्या कहता है कि raising a number to a power. Exponent का मतलब ही होता है कि किसी भी नंबर के ऊपर में लगने वाला पावर उसको क्या बना देता है, एक्सपोनेंट बना देता है। अब इस एक्सपोनेंट में बात करते हैं, where the exponent is the power whereas the number to which the power is raised is called the base of the power. यानी मेरे प्यारे विद्यार्थी, उसके कहने का मतलब क्या है कि जिसके ऊपर में मैंने पावर लगाया है ना, या जहां पे मेरा पावर लगा है, वो जो वो नंबर होता है उसका नाम होता है बेस। बात समझिएगा। तो अब आप समझ गए हैं कि मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मेरे पास एक एक्सपोनेंट है और पावर जिस नंबर के ऊपर में लगा है ना, उस नंबर को बोला जाता है बेस। क्या बोला जाता है? बेस। और ये जितनी टाइम मल्टीप्लाई हुआ, ऊपर में जो नंबर लिखा इसे बोला जाता है पावर। तो ये दो चीजें हो गई और ये दोनों मिल करके क्या बन जाता है, अगर इन दोनों को एक साथ कर दिया जाए तो यही बन जाता है एक्सपोनेंट। तो इस चीज को आप लोगों को दिमाग में याद रखना है कि एक्सपोनेंट एंड पावर कोई अलग अलग चीज नहीं होती है। बस क्या होता है कि इस पूरे होल को एक्सपोनेंट कहते हैं और अगर इसको डिवाइड कर दे तो ये वाला नंबर बेस कहलाएगा और ऊपर में जितनी बार ये मल्टीप्लाई होगा वो पावर कहलाएगा। तो अगर किसी ने पूछ दिया कि पावर क्या होता है तो क्या बोलिएगा, तो आप कह सकते हैं ना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जब कोई भी नंबर बहुत बार मल्टीप्लाई हो और उस मल्टीप्लाई को इंडिकेट करने के लिए किसी नंबर के ऊपर में अगर एक नंबर रख दिया जाए तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, पावर कहते हैं। यानी मेरे प्यारे विद्यार्थियों, इस नंबर के ऊपर में ये थ्री जिसको हम पावर कह रहे हैं, ये किस चीज की ओर इशारा कर रहा है, क्या इंडिकेट कर रहा है? ये तो यही इंडिकेट कर रहा है ना कि ये थ्री जो है तीन टाइम क्या हुआ है, मल्टीप्लाई हुआ है। तो बस पावर वही होता है, जब भी कोई नंबर जितने टाइम मल्टीप्लाई हो रहा हो उसको हम लोग पावर में लिख देते हैं। जैसे मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अगर मैं इस तरीके से लिख रहा हूं, थोड़ा सा आप लोग यहां पर ध्यान दीजिएगा, इस तरह से लिख दिया तो आपको ये लिखने में और इसको ना पढ़ने में भी क्या हो जाती है, मुश्किल हो जाएगी। क्योंकि आप क्या पढ़िएगा कि अगर आप बोला जाए कि अच्छा क्या लिखा है, तो आप क्या बोलेगा कि two into two into two, three into three into three, five into five into five, ये बोलेगा ना, तो बोलने में कितना मुश्किल हुआ। तो इसी चीज को एक सिंप्लीफाई वे में क्या किया गया था, इसको सॉल्व किया गया था। तो क्या बोला गया कि टू ही तो है और तीन दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम कह देंगे ना टू की पावर थ्री। फिर हमने देखा अरे थ्री ही तो है, दो बार मल्टीप्लाई हुआ मतलब थ्री की पावर टू, और ये फाइव ही तो है, फाइव जो है बाकी तरह मल्टीप्लाई हुआ, दो बार मल्टीप्लाई हुआ। तो थोड़ा आप इसमें और इसमें डिफरेंस देखिएगा, आप आराम से इसको पढ़ सकते हैं कि टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर टू।
कितना बढ़िया लगा, कितना अच्छा लगा, है ना। और आप चाहेंगे तो आराम से इसके आंसर को भी यहां से फाइंड आउट कर सकते हैं। इट मींस एक नंबर जो बहुत बार मल्टीप्लाई हुआ, हमने उसे एक्सपोनेंट में डाल दिया, उस एक्सपोनेंट में इसको बेस कहते हैं और इसे पावर कहते हैं। ये इशारा करता है कि ये नंबर जो है इतने ही टाइम क्या हुआ है, मल्टीप्लाई हुआ है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों यहां पर देखिएगा क्या लिखा है, example P into P into P dot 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 P M times. Clear कर दे क्या इसको, नहीं छोड़िए। तो क्या कहता है कि P into P into P into P, यानी कि P जो है वो मल्टीप्लाई हुआ है, तो कितने टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ है, तो m टाइम। यानी मेरे प्यारे विद्यार्थियों जब हमने देखा कि P मेरा नंबर है और ये नंबर अपने ही नंबर से m टाइम मल्टीप्लाई हुआ है, तो ये जो टाइम्स था, ये जो मल्टीप्लाई का टाइम्स था, यही क्या बन जाता है, पावर बन जाता है। यानी कि P का पावर m और ये दोनों क्या कहलाता है, एक्सपोनेंट कहलाता है। क्या कहलाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, एक्सपोनेंट कहलाएगा। तो क्या समझ में आया, P एक नंबर था जो अपने ही सेम नंबर से कितने टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ था, m टाइम्स। एंड इसने क्या किया, इस नंबर के ऊपर में एक क्या रख दिया, पावर रख दिया। अब ये पावर इस ओर इशारा करता है, इंडिकेट करता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों कि P जो है वो m टाइम क्या हुआ है, मल्टीप्लाई हुआ है। P जो है क्या है, वो m टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ है। तो चलिए अब हमने तो आपको पहले ही बता दिया था कि एक्सपोनेंट में बेस होता है, पावर होता है। अब उसी को थोड़ा सा अच्छे से और डिटेल में समझते हैं। कहता है कि where P is the base, यानी जिस नंबर के ऊपर में पावर है वो नंबर बेस कहलाएगा, और जो m टाइम्स है वो क्या कहलाएगा, उसका वैल्यू कहलाएगा, और ये पूरा मिल करके क्या कहलाएगा, एक्सपोनेंट कहलाएगा। यानी मेरे प्यारे विद्यार्थियों आप बात समझ गए। तो इसको हमने क्या समझा कि ये एक्सपोनेंट में P जो है बेस है और m जो है पावर है। अब जरा इसको बोलते कैसे हैं, बोलते कैसे हैं, ऐसे तो नहीं कह सकते ना कि P बेस है और M जो है पावर है, ये तो नहीं कह सकता। बोलेंगे कैसे उसको देखते हैं। नोट में क्या लिखा है कि PM is said as a P raise to the power M, यानी ये PM जो एक्सपोनेंट है ना, इसे बोलेंगे कि P, P raise to the power M, यानी P raise to the power M, P raise to the power M, इस बात को याद रखना है। अगर मैंने लिख दिया थ्री की पावर थ्री, तो मैं क्या कह सकता हूं, three raise to the power three. क्या बोल सकते हैं, three raise to the power three, है ना, कह सकते हैं ना, क्या कह सकते हैं, three raise to the power three. यानी मेरे प्यारे विद्यार्थियों पीएम यानी इस एक्सपोनेंट को बोलने का तरीका क्या होता है, जिसमें पी बेस और एम पावर होता है, तो इसे हम लोग बोलते हैं P raise to the power M. इसके कहने का मतलब क्या है कि पी जो है वो एम टाइम तक मल्टीप्लाई हुआ है। P raise to the power m कहने का मतलब P जो है वो m टाइम्स तक मल्टीप्लाई होते गया है, इसलिए कहा जाता है P raise to the power m। और यहां हम इसे पढ़ेंगे तो बोलेंगे three raise to the power three, या फिर कहेंगे कि थ्री की पावर थ्री।
सिंपल इंग्लिश में बोलेंगे तो three raise to the power three, और ऐसे नॉर्मली बोलेंगे कि थ्री की पावर कितनी हो जाती है, थ्री हो जाती है। अब तो हमने देख लिया एक्सपोनेंट एंड पावर्स का। तो अब हम जब इंटीजर पढ़ रहे थे ना, तो सबसे पहले हमने इंटीजर जाना था, कुछ नंबर्स के बारे में जाना था, और उसके बाद हमने कुछ रूल ऑफ साइन देखे थे, देखे थे ना। तो उसी टाइप का हर एक एक चैप्टर में ना अपने कुछ रूल्स होते हैं जहां पर कुछ फॉर्मूले होते हैं। कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जिनके फॉर्मूले नहीं होते, उनके रूल होते हैं, जैसे कि exponent and power, algebraic expression. क्या इनका आपने कहीं पर फॉर्मूला देखा है? नहीं देखा होगा। ये जो होते हैं रूल पे चलते हैं। अगर पेरीमीटर एरिया की बात करें तो इनका फॉर्मूला होता है, प्रॉफिट लॉस की बात करें तो इनका फॉर्मूला होता है। यानी जब दो क्वांटिटीज को कंपेयर किया जाता है ना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, तब वहां फॉर्मूला यूज होता है, अदरवाइज इनके रूल होते हैं और कुछ लॉ होते हैं। तो चलिए देखें कि कुछ रूल और लॉ जो है हमें यहां पर क्या दिया हुआ है और उसे किस तरीके से पढ़ा जाता है और उसके ऊपर डिपेंड क्वेश्चंस को कैसे उसे सॉल्व किया जाता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग समझ चुके होंगे कि एक्सपोनेंट एंड पावर क्या होता है, है ना, और इसको बोलते कैसे हैं। और अगर किसी भी नंबर के ऊपर में थ्री पावर बोल दिया मैंने तो वो थ्री किस ओर इशारा कर रहा है, ये सारी चीजें आप लोगों ने जान ली है। तो चलिए अब लॉ के चलते हैं और देखते हैं हमारा जो है ये एक्सपोनेंट का लॉ हमसे क्या कह रहा है।